हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है बिपुल एंड वेलकम इन और यूटूब चैनल तो आज की इस विडिम मैं आपको माइक्रो यस्बी एंड टाइप सी के बारे में बताने वाला हूँ आपको दो टाइपस के डाटा के बल आजकल जाता देखने को मिलते हैं जो कि एक मतलब सारी स्मार्टफोन से लगबख दिया जा रहा है तो आपको सारी फोंस में लगबख माइक्रो यस्बी देखने को मिलते थे लेकिन अब स्टाइप C आपको देखने को मिलता है वैसे वीडियो का इंट्रेस्टिंग तो वीडियो को चली स्टार्ट करते हैं अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं तो जल्दी से लाइक करना एंडड़ एंड एंसरी इंटरिं वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले होगे एंड टाइप सी में क्या benefit है कि यहां पे आप मतलब दोनों साइट से भी फोन को चार्ज कर सकते हो मतलब मतलब उपर से लगाओ या नीचे से लगाओ कहीं से भी लगाओ अराम से आपका फोन चार्ज हो जाएगा एंड माइक्रू यसवी में ऐसा बिल्कुल नहीं है आ यहां पे आप मतलब लिम्टेट पावर को सप्लाई कर सकते हो मतलब यहां पे आप सास से पंदरव वाट तक की मतलब सप्लाई होती थी मतलब आपके जो चार्जर साते थे ना पुराने वाले जो चार्जर सापके आते थे माइक्रू एसबी वाले वहां पे मतलब सास से ले यहां भी माइक्रो यूस्बी में जो था सा से पंदर वाट तक आप पावर सप्लाई कर सकते थे एंड आपसिकल के जो चार्जर आपको टाइप सी वाले देख रहे हैं वैसे मिल भी रहे हैं सतर असी वाट नॉर्मल से हो गएं मतलब ऐसे ऐसे चार्जस आपको देखने मिलते हैं जो आपके चो चार्जर से अपने लैपटॉप स को भी आप चार्ज कर पाओ अगर वो भी Type-C को अगर सपोर्ट करता है तो तो मतलब एक charger अगर आपका Type-C 45W का है तो अगर उससे आप laptop भी अपना charge कर सकते हो और अपने phone को भी charge कर सकते हो लेकिन Micro USB में ऐसा कुछ भी नहीं था तो Type-C आनेक बाद यह दोनों चीज आप एक ही charger से कर सकते हो और गैस नेक्स डिफरेंस जो है वो डाटा ट्रांसपर को लेकर है मतलब पहले Micro USB जो केबल के थूँ डाटा ट्रांसपर किये जाते है ते वो लगबग 480 Mbps की स्पीड से आप डाटा ट्रांसपर कर सकते थे highest and USB Type-C आनेक बाद यहाँ पे आप डाटा ट्रांसपर की जो स्पीड है वो अप टू 10 Gbps की स्पीड से आप डाटा को ट्रांसपर कर सकते हो USB Type-C केबल के थू and Micro USB में आपको वही लगबग 480 Mbps की स्पीड देखने को मिलती थी तो गैस अगला डिफरेंस यह है दोनों में यहाँ पे USB Type-C में आप केबल लैप टॉप्स को and अपने स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हो लेकिन Micro USB में क्या था कि यहाँ पे आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते थे as well as आप बहुत सारी electronic devices को भी चार्ज कर पाते थे कि Micro USB बहुत जादा पहले चलता था इसलिए मतलब जो devices आते थे जो गैजेट्स लॉंच होते थे वो Micro USB के चार्ज मतलब जो उसका पोर्ट होता है वो Micro USB वाले पोर्ट देते थे इसलिए Micro USB मतलब इतने सारे electronic devices को support करता था तो दोस्तों यह सारा difference था Micro USB केबल में and USB Type-C केबल में I hope guys आपको Micro USB and USB Type-C दोनों में difference पता चल गया होगा क्या-क्या advantage और disadvantage है वो भी मैंने आपको बता दिया है तो यह सारे difference था Micro USB and USB Type-C केबल के बारे में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को जरूर लाइक करना और ऐसे interesting वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं जिल दी नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए गुड़ बाई